नमस्कार दोस्तों, मैं तान्या यादव आपका स्वागत करती हूँ आस्टो सेज के यूड्यूब चानल पर आज हम आपके लेकर आए हैं 26 जन्वरी 2022 यानि की बुद्वार के दिन का दैनिक राशी फल इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि कैसा रहेगा आज का दिन सभी बारा राशियों के लिए शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि ये दैनिक राशी फल आपकी नाम राशी और चंडर राशी दोनों पर आधारित है तो आए शुरू करते हैं मेश राशी से धन आपकी कई परिशानियों को दूर कर सकता है प्लानी और पच्चतावे में वक्त परबाद ना करें बलकि जिन्दगी से सीखने की कोशिश करें प्रेमी एक दूसरे की पारिवारिक भावनाओं को समझेंगे कार्यशेत्र में आप खुद को खास महसूस करेंगे आज का आपका लखी अंख है चार और लखी रंग है भूरा और सलेटी उपाई के तौर पर घर में रखी फटी हुई पुस्तकों को दुरुस्त कर लेने से पारिवारिक जीवन अच्छा चलने लगता है तो अब बात करते हैं व्रिशब राशी के जातकों की आपको सला दी जाती है कि शराब से दूर रहें क्योंकि इससे आपकी नींद में खलल पढ़ने की पूरी संभावना है जिससे आप गहरे अराम से महरूम रह सकते हैं आज आपको किसी अग्यात सोत्र से पैसे प्राप्त हो सकते हैं जिससे आपकी कई आर्थिक परिशानिया धूर हो जाएंगी ऐसे दोस्तों के साथ बाहर जाएं जो पॉजिटिव और मददकार स्वभाव के हैं आपका फ्रिये दिन भर आपको याद करने में समय बिताएगा अगर आप अपना नजरिया आसपास के ऐसे लोगों को बताएं जो महत्वपूर निन्या लेते हूं तो आपको लाब होगा साथ ही आपको काम की प्रती अपने समर्पन और निष्ठा के लिए शाबाशी भी मिलने की संभावना है तनाव से भरा दिन है और नस्दी की लोगों से कोई मदभेद उभर सकती है आपका जीवन साथ ही आपको प्यार का एहसास देना चाहता है उसकी मदद करें आपके लिए आजकर लखी अंग है चार और लखी रंग है भूरा और सलेटी उपाय के तौर पर बता दें की दूथ मिले जल से सनान करने से हेल्थ अच्छी रहीगी तो अब बात कर लेते हैं मिथुन राशी के जातकों की आज आपके पास अपनी सेहत और लुक से जुड़ी चीजे सुधारने के लिए प्रयाप्त समय होगा लंबे समय से अटके मुआवसे और कर्ज आदी आखिरकार आपको मिल जाएंगे पुराने परिचितों से मिलने जुनने और पुराने रिष्टों को फिर से तरुदाजा करने के लिए अच्छा दिन है आपके प्रये को आपसे भरूसा और वादे की जरूरत है किसी साजीदारी वाली वेवसाएं में जाने से बचे क्योंकि मुम्किन है कि भागिदारी आपका बेजा फाइदा उठाने की कोशिश करे लोगों के साथ बात करने में आज आप अपना बहुमूल्य समय बर्बाद कर सकते है आपको ऐसा करने से बचना चाहिए किसी बच्चे या बूढे के स्वास्त को लेकर हुई परिशानी और प्रत्यक्ष रूप से आपके विवाहिक जीवन को प्रभावित कर सकती है आपके लिए आज का शुब अंख है दो और शुब रंग है सिल्वर और सफेद उपाय के तौर पर नौकरी वे बिजनस में तरक्की के लिए घर के प्रवेश द्वार पर साथ लोहे की कील लगवाएं तो अब बारी है करक राशी के जातकों की आज के मनुरंचन में बाहर की गती विद्धियों और खेल कूद को शामिल किया जाना चाहिए धन का आगमन आज आपकी कई आर्थिक परिशानियां दूर कर सकता है जिन्हें आप चाहते हैं उनके साथ उपाहर का लेन देन करने के लिए अच्छा दिन है किसी की दखल अंदाजी के चलते आपके और आपके प्रिये के रिष्टे में दूरियां आ सकती है वही दूसरों को ऐसा काम करने के लिए बाध्या ना करें जो आप स्वैम न करना चाहें दूसरों की राये को गौर से सुने अगर आप आज वाकई फाइदा चाहते हैं तो विवाहिक जीवन में चीजें हाथ से निकलती हुई मालूम होंगी आपका आज का लखी अंग है पांच और लखी रंग है हरा और फिरोजी उपाई के तौर पर सोने का चल्ला अनामे का उंगली में धारन करने से लव लाइफ स्मूदली चलेगी तो अब चान लेते हैं लियो यानि की सिंग राशी वाले जातकों का राशी फल अपनी बिमारी के बारे में चर्चा करने से बचें खराब तब्यट से ध्यान हटाने के लिए कोई और दिल्चस्प काम करें क्योंकि इस बारे में आप जितना जादा बात करेंगे उतनी ही जादा तकलीफ आपको होगी आज आप अपने घर के सदस्यों को कहीं गुमाने ले जा सकते हैं और आपका काफी धन उसमें खर्च भी हो सकता है दोस शाम के लिए कोई बढ़िया प्लान बना कर आपका दिन खुशनुमा कर देंगे प्यार महबत के मामले में चल्बाजी में कदम उठाने से बचे आज आपके पास अपनी धनार्जन की शम्ता को बढ़ाने के लिए ताकत और समझ दोनों ही होगी कारेशेत्र में किसी काम में खराबी की वज़ा से आज आप परिशान रह सकते हैं और इस पारे में सोचकर अपना कीमती वक्त भी बरबाद कर सकते हैं आपके और आपके जीवन साधी की दर्मिया कोई अजनबी नोग जोग का कारण बन सकता है आज के लिए आपका लखी अंख है तीन और लखी रंग है केसरिया और पिला उपाई के लिए सफेज चंदन का तिलक लगाएं इससे आपका स्वास्त अच्छा रहेगा तो अब जान लेते हैं कन्या राशी वाले जातकों का देनाच कैसा रहेगा नफरत की भावना आपको आज महेंगी पड़ सकती है ये ना केवल आपकी सेहन शक्ती गटाती है बलकि आपके विवेग को भी जंग लगा देती है और रिष्टे में हमेशा के लिए दराल डाल देती है लॉंग टर्म फायदे के नजरिये से स्टॉक और म्यूच्वल फंड्स में निवेश करना आपके लिए आज फायदे मन रहेगा अपने परिवार की भलाई के लिए महनत करें आपके कामों के पीछे प्यार की भावन होनी चाहिए और ना की लालच की आपके प्रिये के कड़वे शब्दों के कारण आपका मूड भी आज खराब हो सकता है पले ही छोटी मोटी बाधाओं का सामना करना पड़े लेकिन कुल मिलाकर यह दिन कई उपलब्धियां दे सकता है उन सह कर्मियों का आज खास ध्यान रखने की जरूरत है जो उमीद के मताब़े चीज ना मिलने पर जल्दी ही बुरा मान जाते है दिन को कैसे अच्छा बनाया जाए इसके लिए आपको अपने लिए भी समय निकालना सीखना होगा अपने जीवन साथी के किसी छोटी बात को लेकर बोले गए जूट से आप आहत महसूस कर सकते हैं आए जान लेते हैं आपका शुब अंख आपका आज का शुब अंख है दो और शुब रंग है सिल्वर और सफेद उपाय के तौर पर भैरग जी की पूजा करने से आपको स्वास्त में लाब होगा तो अब बात करते हैं तुला राशी के जातकों की आपके जीवन साथी की सेहत को ठीक तरह से ध्यान दिये जाने की और देखभाल की सक्थ जरूरत है धन का आगमन आज आपको कई आर्थिक परिशानियों से दूर कर सकता है पारिवारिक सदस्य या जीवन साथी तनाफ की वजा बन सकते हैं सिर्फ स्पष्ट समझ के माध्यम से आप अपनी पत्नी या पती को भावनात्मक सहारा दे पाएंगे व्यवसाईयों के लिए अच्छा दिन है क्योंकि इन्हें अच्छानक बड़ा फाइदा हो सकता है लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं आज आपको इस बात का कोई फरक नहीं पड़ेगा बल्कि आज तो आप खाली समय में किसी से मिलना जुलना भी पसंद नहीं करेंगे और एकांत में ही आनन्दित रहेंगे आपका जीवन साथी आपको पाकर खुद को खुशनसीव समझते हैं इन पलों का भरपूर उपयोग करें आज का आपका शुब अंख है चार और शुब रंग है भूरा और सलेटी उपाई के लिए पक्षियों को सतनाजा खिलाने से स्वास्त अच्छा रहेगा तो अब बारी है व्रिश्चक राशी के जातकों की अपने मानसिक स्वास्त पर ध्यान दे ध्यात्मिक जीवन के लिए आवश्यक है मस्तिश्क जीवन का द्वार है क्योंकि अच्छा बुरा सभी कुछ इसी के माध्यम से होता है यही जिन्दगी की समस्या दूर करने में सहायक सिध होता है और सही सोच से इनसान को आलोकित करता है जिन लोगों ने किसी से उधार लिया है उन्हें आज किसी भी हालत में उधार चुकाना बढ़ सकता है जिससे आर्थिक स्थिती थोड़ी सी कमजोर हो जाएगी कुछ लोग आपकी जुन जुलाहट की वज़ा बन सकते हैं इन्हें नजर अंदास करें आप अचानक गुलाबों की खुश्बू से खुद को सराबोर पाएंगे यह प्यार की मधोशी है इसे महसूस करें काम में धीमी प्रगती हल्का सा मानसिक तनाव दे सकती है आज के दिन घटनाएं अच्छी तो होंगी लेकिन तनाव भी देंगी जिसके चलते आप थकान और दोविदा महसूस करेंगे लबे वक्त के बाद अब अपने जीवन साथी के साथ नस्ती की महसूस कर पाएंगे आपका अचका लखी अंख है छे और लखी रंग है पारदर्शी और गुलाबी उपाई के लिए सफेद गाएं को चारा खिलाएं इससे पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा तो अब जान लेते हैं धनू राशी के जातकों का दैनिक राशी फल आपकी जीत और महनत और परिवार का सायोग इच्छत परिणाम देने में कामियाब रहेंगे लेकिन तरक्की की रफ्तार बर करार रखने के लिए महनत इसी तरह जारी रखनी पड़ेगी जो लोग लगू द्योग करते हैं उन्हें आज के दिन अपने किसी करीबी की कोई सलहा मिल सकती है जिससे उन्हें आर्धिक लाब होने की संभावना है आज का दिन खुश्यों से भरा रहेगा क्योंकि आपका जीवन साथी आपको खुशी देने का हर प्रयास करेगा रुमान्स के लिहास से भी ये दिन रुमान्चक है शाम के लिए कोई खास योजना बनाएं और जितना हो सके उसे उतना रुमानी बनाने की कोशश करें अपने घर में बिकरी चीजों को संभालने का आज आप प्लान करेंगे लेकिन आपको इसके लिए आज खाली समय नहीं मिल पाएगा यह शादी शुदा जिन्दगी के सबसे खास दिनों में से एक होगा आप प्रेम की गहराई का अनुभफ करेंगे आज का आपका शुब अंक है तीन और शुब रंग है केसरिया और पीला उपाई के तौर पर स्वास्थ लाब के लिए पीला रुमाल जेब में रखें तो अब बात कर लेते हैं मकर राशी के जातकों की पहले तो आपको ये सला दी जाती है कि काफी पीना छोड़ दें खास्तर कि वह जातक जो दिल के मरीज है आज के दिन आपको आर्थिक परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि मुम्किन है कि आज आप जरूरत से जादा खर्च करें या आपका वालिट कहीं खो जाए ऐसे मामले में साफधानी की कमी आपको नुक्सान पहुचा सकती है आपके बच्चों के पुरुसकार विठरंड समारों का बुलावा आपके लेए खोशनुमा एहसास लाएगा आपके बच्चे आपकी उमीदों पर खरे उतरेंगे और आप उनके जरीए अपने सपने साकार होते हुए देख पाएंगे प्यार के सकारात्मक संकेत आपको मिलेंगे काम पर लोगों के साथ मेल चोल में समझ और धहरे से सावधानी बढ़ते यात्रा और शिक्षा से जुड़े काम आपकी जागुरुपता में वृध्धी करेंगे आपका जीवन साथी आज आपके लिए कुछ बेहत खास करने वाला है आपके लिए आज का लखी अंख है तीन और लखी रंग है केसरिया और पीला उपाई के लिए शिवजी को पंचामरत से स्नान कराएं इससे आपकी हेल्थ बनी रहेगी तो अब बात कर लेते हैं कुम्प राशी के जातकों की आज के दिन आपको महत्वपूर्ण निर्ने लेने होंगे जिसके चलते आपको तनाव और बेचैनी का सामना करना पड़ सकता है आज घर से बाहार बढ़ों का आशरवाद लेकर ही निकले इससे आपको धन लाब हो सकता है आपको अपने घर के महाल में कुछ साकरात्मक बदलाफ करने पड़ेंगे अच्छानक हुई रोमांटिक मुलाकात आपके लिए उल्चन पैदा कर सकती है आपने भली भाती काम किया है इसलिए अब उसके फाइदे लेने का समय आ गया है घर के छोटे सदस्यों को साथ लेकर आज आप किसी पार्क या शॉपिंग मॉल में जा सकते हैं चीवन साथी के साथ हसते खिल खिलाते हर पल के मजे लेते हुए आप महसूस करेंगे कि आप किशोर आवस्था में लौड गये है आपका आज का लखी अंख है एक और लखी रंग है नारंगी और सुनहरा उपाई के लिए कच्छे कोईले शाम को जल प्रवाहित करने से हेल्थ अच्छी रहेगी तो दोस्तो अब बारी आज चली है आखरी राशी यानि की मीन राशी की तो जानते हैं मीन राशी के लिए कैसा रहेगा आज का दिन अपनी शारीरिक चुस्ती फुर्ती को बनाए रखने के लिए आप आज के दिन खेलने में व्यतीत कर सकते हैं कुछ वक्त आप खुद को नए रोमान्चक हालात में पाएंगे जो आपको आर्थिक फाइदा पहुचाएगा आपके बच्चों के पुरुसकार वित्रण समारों का बुलावा आपके लिए खुशनुमा एहसास लाएगा वे आपके उमीद पर खरे उत्रेंगे और आप उनके जरीए अपने सपने साकार होते हुए पाएंगे समय, कामकाज, पैसा, यार, दोस्त, नाते, रिष्टे, सब एक और और आपका प्यार एक और आप आज दोनों एक दूसरे में खोए रहेंगे, कुछ ऐसा मिजास रहेगा आज आपका अपनी कारे कुशलता बढ़ाने के लिए नई तखनीकों का सहरा ले आपकी शैली और काम करने का नया अन्दास उन लोगों में दिल्चस्पी पैदा करेगा जो आप पर नस्दीकी से गौर करते हैं टीवी मॉबाइल का इस्तमाल करना गलत नहीं है लेकिन आवशकता से अधिक उनका उप्योग आपके जरूरी समय को खराब कर सकता है आपका जीवन साथ ही आपको प्यार का एहसास देना चाहता है उनकी मदद करें आपका आज का लखी अंग है साथ और लखी रंग है क्रीम और सफेद उपाई के लिए किन नरों को पैसा देने वे उनकी सेवा करने से लव लाइफ अच्छी रहेगी तो दोस्तों इसी के साथ अंत हो चला है हमारी आज की वीडियो का हम उमीद करते हैं कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक, कॉमेंट और शेयर करना बिलकुल न भूले मैं तानिया यादव अब लेना चाहूंगी आप सभी से इजासत कल फिर मिलूंगी नए देनिक राशी फल के साथ हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद